ध्यान दो। हाँ गुड मॉर्निंग बाबू, class 9 ध्यान दो। और एक्चुअली क्या है कि पिछले क्लास में तुम लोग को मैंने बोला था कि फ्रांस में राज क्रांति का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना जो मतलब, अ, France, uh, abolish monarchy and become a republic, इसी सेक्शन पर हम लोग को चर्चा करना था। तो इससे एकदम क्लियर हो गया कि वो जो पूरी मोनार्कियल सिस्टम थी ना, उसका इरेडिकेशन की बात इसमें की जा रही थी, ठीक है। अ, इरेडिकेशन का मतलब हो गया कि लुई सिक्सटीन को पूरी तरीके से ना समाप्त कर देना था। तो इसमें दे रहा है कि उसने जो लुई सिक्सटीन था, जो एक नया 1791 वाला जो संविधान बना था, उस पर हस्ताक्षर तो वो कर दिया था, है ना, लेकिन आ, वो प्रसा की जो एक व्यवस्था थी, राजा थे, उनसे उनकी ना एक सीक्रेट मीटिंग चल रही थी। और देखो सीक्रेट मीटिंग हमेशा ना एक संदेहास्पद दृष्टिकोण की बात होती है हमारी। और दे रहा है कि 1792 में नेशनल असेंबली जो थी ना, वो प्रसा और राष्ट्रीय के विरुद्ध में, ये जब तक साजिश रचा जाता ना, तब तक उसी बीच में प्रसा और राष्ट्रीय पर, है ना, नेशनल असेंबली यानी कि पढ़े लिखे मध्यम वर्गीय लोगों का जो ग्रुप था ना, उसने हमला कर दिया और उसका जो था ये लक्ष्य था वो धरे का धरा रह गया, ठीक है। और हज़ारों मतलब जो वॉलेंटियर्स थे ना, वो शामिल हो गए सेना में यूरोप के, उसके खिलाफ जाने के लिए। और दे रहा है कि यूरोपीय राजाओं और कुलीनों द्वारा के विरुद्ध जनता के एक जंग का रूप धारण कर लिया। और उसके दे रहा है कि जो लोग वॉलेंटियर्स जो लोग थे, उनके होठों पर ना मर्सिले द्वारा रचित एक जो कविता थी, ये देश की मतलब कुर्बानी के लिए लोग गाने लगे, है ना। जैसे है ना, हम भारत में भी गाते हैं ना कि सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। तो इसी तरीके से यूरोपियन समुदाय में खास करके पेरिस के शहरों में ये गाना गाया जाने लगा। और बाद में यही मर्सिले जो था ना, वो वहाँ का नेशनल जो एंथम बना। यहाँ पर देखो दिए हुए हैं फ्रांस का। तो दे रहा है कि जो क्रांतिकारी जो युद्ध हो रही थी, जनता को भारी क्षति और आर्थिक कठिनाइयाँ उठानी पड़ रही थी और रोजी रोटी के धंधे, इसके बाद में ए लॉट ऑफ जो, जो मेन, मेन थे, जो मेल पर्सन थे, वो आर्मी में वॉलेंटियरी चले गए थे। तो सारा काम महिलाओं के ऊपर में चला गया था। और सबसे बड़ी बाधा ये थी कि 1791 में जो संविधान बनाया गया था, उसमें राजनीतिक अधिकार जो थे ना, बहुत पार्टिकुलर लोगों को दिया गया था, अमीरों को दिया गया था और महिलाओं को द्वितीय दर्जे का मान्यता उसमें दिया गया था। इसके बाद में टैक्स पे करने की स्थिति में नहीं हो तो तुम्हें यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी से भी वंचित रखा गया था। तो इसी के खिलाफत में, ठीक है ना, एक जैकोबिन क्लब बनाया गया था। कन, ये कन्वेंट ऑफ सेंट जोसेफ के नाम से ये प्रसिद्ध है, इस पैराग्राफ में तुम्हारा दिए हुए हैं।
जैकोबिन्स क्लब का, ठीक है ना। तो इन्होंने जो चर्च जो बनाया था वहाँ पर उसी को क्लब में कन्वर्ट कर दिया गया, जहाँ महिलाएँ भी ना एक्टिव रूप से भाग ले रही थी और अपने पॉलिटिकल राइट्स का मांग कर रहे थे। और जैकोबिन क्लब के जो मेंबर थे प्राय सोसाइटी के हर वर्ग से बिलोंग करने वाले लोग थे, जिसमें स्मॉल शॉपकीपर्स, है ना, आर्टी आर्टिसंस कलाकार थे, दुकानदार थे, दिहाड़ी मजदूर करने वाले लोग थे। और इसका नेता था तुम्हारा मैक्समिलियन रोबेस्पियर, तुम इसको देख सकते हो, मैकमिलन रोबेस्पियर था जैकोबिन क्लब का। तो ये तुम लोग का क्वेश्चन पूछता है कि what is Jacobin club, what was Jacobin club, Jacobin club क्या था, और फिर उसके लीडर्स वगैरह के बारे में भी तुम्हारा पूछता है। तो दे रहा है कि ऐसे जो कामगार थे ये अपने को अलग ढंग से दिखाने के लिए, उस कुलीनों से अलग ढंग से दिखाने के लिए एक तुम्हारा ड्रेस यहाँ पर देखो पहने हुए हैं, जिसमें घुटनों तक जो ब्रिचेस पहने जाते थे ना, उसके खिलाफ में ये धारीदारी जो हमारे कपड़े थे जो लंबे थे, ये इन्होंने पहनना स्वीकार किया। और ये जैकोबिन का मतलब सौ कुलात के नाम से जाना गया, जिसका अर्थ होता है बिना घुटने वाला, ठीक है ना, मैंने घुटने वाले का अलग से, है ना, इसकी एक अपनी व्यवस्था थी। वो सेंस ऑफ कल्चर था हमारा, जैसे कैसे हमारे देश में गांधीवाद की जो प्रतिकृति को दिखाने के लिए गांधीवादी टोपी का सहारा लेना पड़ा लोगों को, ठीक है ना। तो ये पूरी व्यवस्था जो थी हमारी, ये अलग, अभी भी देखोगे तुम लोग, हम लोग नेशनल फ्लैग होस्ट करते हैं, फहराते वगैरह हैं, तो उसमें उस गांधीवादी टोपी और खादी ड्रेस हमारे भारतीय पहचान बन चुकी है। तो उसी तरीके से उन्होंने पहना और सर पर टोपी लगाते थे, लाल रंग का टोपी, वो जो फ्रेजन टोपी तुम लोगों ने देखा था पेज नंबर तेरह में, जो दासत्व से स्वतंत्रता के प्रतीक के तौर पर हमारा देखा जा रहा था, ठीक है ना, कि वो आप दासता से मुक्त हो गए। इसके बाद में दे रहा है कि 1792 में जो जैकोबिन के लोगों ने खाद्य पदार्थों की जो महंगाई थी, इसके अलावा जो हिंसक वायलेंटिक जो विद्रोह हमारे हो रहे थे, रोटी के दाम बढ़ते चले जा रहे थे, काम के घंटे बढ़ते चले जा रहे थे, है ना, तो इस सब के विरोध में, है ना, राजा को खुद वहाँ के जैकोबिन के मेंबरों ने ना आ, ये कैदी बना लिया और शाही परिवार तक को भी जेल डालने का प्रस्ताव पारित किया गया। और इसके अलावा इसमें दे रहा है कि ट्वेंटी वन ईयर से ऊपर के जो लोग थे ना हमारे, चाहे वो किसी भी मतलब धर्म जाति संप्रदाय से वो टैक्स पे करते हो नहीं करते हो, सबको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी प्रोवाइड किया गया है। इसके बाद में जो नई असेंबली चुनी गई उसका नाम कन्वेंस रख दिया गया। यहाँ पर कन्वेंशन देखो लिखे हुए हैं। और इक्कीस सितंबर को सत्रह सौ बानवे को, ठीक है ना, मोनार्की के पूरी तरीके से अंत कर दिया गया और वहाँ पर एक गणतंत्रात्मक व्यवस्था यानी कि रिपब्लिकन स्टेट के फॉर्मेट करने की बात हमारी होगी। और राजा का पद वंशानुगत ना हो करके, तुमको पता होगा डेमोक्रेटिकल सिस्टम में रिपब्लिक का मतलब होता है कि हमारे देश के शासन प्रमुख जो होते हैं वो आ, जनता के द्वारा चुने जाते हैं और वो अलग अलग समूह से लोग बिलोंग करते हैं। वो राजा का बेटा राजा हमारा नहीं होता और वो सब तो लोग लुई सिक्सटीन वगैरह तो अयोग्य थे ही। तो इसके अलावा लुई सिक्सटीन को न्यायालय के द्वारा इसमें इस लाइन में देखोगे तुम, there is the hierarchy monarchy, you can try and find out, उसको ख़त्म करना था। And Louis sixteen was sentence to the death by a court and the charge of the treason. देशद्रोह के मुकदमे में ना इसको फांसी की सज़ा पर लटका दिया गया और 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को प्रेस डी डी कॉन्टेंट में सार्वजनिक रूप से उसको फांसी दे दी गई और बाद में रानी को भी, मैरी एंटोनेट को भी ना वही फांसी की सज़ा दी गई थी। देखो ये ट्रीजन का जो टर्म एक दिए हुए हैं, तुम लोग को वर्ड बॉक्स विजिट करने के लिए मैं बार बार बोलता भी हूँ। इसके बाद में next the reason of terror. आप देखो अभी एक नई समस्या पैदा हो गई थी, जो रोबेस्पियर था, ये जैकोबिन क्लब का जो मेंबर था, ठीक है ना, तो इसने कुलीन पादरी और ऐसे राजनीतिक दल जो उससे असहमति रखते थे ना, उसके खिलाफ ही ना एक जंग छेड़ दिया। नतीजा ये हुआ कि अब छोटे मोटे अपराधों के ऊपर भी ना अगर दोषी सिद्ध होने पर, अपराध सिद्ध होने पर, ठीक है ना, यदि कोर्ट जो थी किसी को मौत की सज़ा दे देती थी तो उसको जिलोटिन, एक गिलोटिन था, इसमें तुम्हारा टर्म यहाँ पर दिए हुए भी है। हाँ देखो यहाँ पर गिलोटिन है, ये उसके टाइटल के नाम से तुम्हारा दिए हुए है। इसके आविष्कारक हमारे डॉक्टर गिलोटिन थे, उन्हीं के नाम पर पड़ा था, ठीक है ना। तो ये एक प्रकार की मशीन थी, दो खंभों के बीच में लटकने वाली एक प्रकार की मशीन थी, जिसके अपराधी को उसको सर रख करके ना उड़ा दिया जाता है, जैसे कैसे हमारे यहाँ फांसी की सज़ा दी जाती है, लेकिन उसमें वो दहशतगर्दी पैदा करने के लिए ऐसा किया जाता था। रोबेस्पियर जो था एक नया कानून बनाया जिसमें मजदूरों मजदूरी और उसकी कीमतों को अधिकतम सीमा तय कर दी गई कि ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरी देना है। गोश्त गाय के मांसों को कहा जाता है, है ना, या ब्रेड जो थे हमारे पाव रोटी थे, उसकी राशनिंग कर दी गई कंट्रोल के दुकानों से, या एक लिमिटेड प्राइस पर उसको बेचने की इजाज़त दी गई थी। किसानों को आ, हमारे सस्ते दाम थी, एक लिमिटेड मतलब आ, आ, क्या कहते हैं प्राइस पर, है ना, शहरों में ले जा कर के सरकारी रेट पर उसको बेचना था। जो एक वाइट जो हमारे मिलेट्स थे, जो आटे थे, फ्लावर था, उसको मना कर दिया गया और सबको साबुत गेहूं से बनी हुई रोटी, यानी कि मतलब जनरल गेहूं से बनी हुई रोटी हो, जिसको समता रोटी, हमारे देश में भी इसका बोलबाला है, समाजवादी विचारधारा के लोग समता रोटी का नाम लेते रहते हैं, लेकिन कोई खाता नहीं है। उनकी थाली और गरीब की थाली में बहुत अंतर है, लेकिन फिर भी पॉलिटिकल ड्रामा करना है तो समता रोटी की बात वो लोग करते हैं, ठीक है। ये अनिवार्य कर दिया गया। बोलचाल की भाषा में सामान्य शिष्टता का प्रयोग किया जाने लगा और जो इसमें महाशय और महोदया है ना, मैडम और जो मंसूर जो नाम का टर्म था उसके जगह पर सियोतेन और स्यूतिन, है ना, नाम का प्रयोग किया जाना है, जो सिटीजन नाम आम नागरिकों के लिए जो प्रयोग किया जाता था, ऐसी व्यवस्था। लेकिन रोबेस्पियर इतना खतरनाक था कि उसने इसको इतना ज़्यादा स्ट्रिक्टली लागू किया, है ना, फ्रांस में, कि वहाँ की जनता ही उसे त्राही त्राही करने लगी। और बहुत दिन नहीं ज़्यादा, जुलाई 1794 में ही, देखो इसमें तुम्हारा दिए हुए है, जुलाई 79 फोर में, 94 में उसको भी गलत तरीके के कार्य करने के लिए ना उसको गिरफ्तार कर लिया गया और उसको अगले ही दिन उसके भी ना, उसे भी ना गिलोटिन पर चढ़ा दिया गया। तो इस पैराग्राफ में मैंने तुमको बोला भी था कि इसमें कोई ज़्यादा डिटेल्स हैं ही नहीं, लेकिन तुम लोग पता नहीं क्यों नहीं पढ़ते हो। इसके बाद में नेक्स्ट तुम्हारा आता है ये directory in France, directory rule in France. तो डायरेक्टरी रूल्स में जैकोबिन सरकार के पतन के बाद में जैसे रोबेस्पियर का काम तमाम हुआ, मध्यम वर्ग के संपन्न तबके के पास सत्ता आ गई, जो मध्यम वर्ग बुजुर्गा वर्ग था, मेजोरिटी जिसके पास में थी, और नए संविधान के तहत में जिनके पास में प्रॉपर्टी नहीं भी थी उनको भी मताधिकार से वंचित कर दिया गया। फिर दोबारा ये बहाल किया गया, किया गया जो कि गलत था। इसके बाद में संविधान में दो चुनी गई विधान परिषदों का प्रावधान था। इन परिषदों में पाँच सदस्य वाली कार्यपालिका थी जिसको मैं डायरेक्टर नियुक्त किया गया और जैकोबिन के शासन काल वाली एक व्यक्ति केंद्रित कार्यपालिका से बचने की कोशिश की गई और उसमें बहुत सारे मैक्सिमम लोगों को पार्टिसिपेट किया गया। डायरेक्टरों का झगड़ा अक्सर विधान परिषदों में होता रहता था, उसको बर्खास्त करने की भी बात की जाने लगी थी और इसी राजनीतिक अस्थिरता का फ़ायदा उठाया हमारे सैनिक तानाशाह नेपोलियन बोनापार्ट ने और इस तरीके से हमारा नेपोलियन बोनापार्ट का आना हुआ। और नेपोलियन बोनापार्ट जब हमारे फ्रांस की राजनीति में आया तो the idea of the freedom of equality, ये स्वतंत्रता, यहाँ इस लाइन को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, फ्रीडम है ना, इक्वलिटी बिफोर द लॉ, कानून के समक्ष सभी की समानता जिसको इक्वलिटी हम लोग कहते हैं, और फ्रेटर्निटी यानी कि विश्व बंधुत्व का नारा उसने दिया। और इन्हीं वैल्यूज़ पर है ना यूरोपियन राजनीति का आंदोलन एक हमारा तय किया गया और ये इसको डायरेक्टरी रूल हमारा कहा जाता है। देखो इस सेक्शन से तीन चार पाँच चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो इसमें क्वेश्चन तुम्हारा बन सकता है कि आ, कि फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन कैसे हुआ और गणतंत्रात्मक व्यवस्था कैसे बहाल हुई, आ, या उसमें पूछ सकता है कि what was Jacobin club, Jacobin club क्या था, आ, या उसको पूछ सकता है कि what do you mean about ये टेरर वाला जो कंडीशन है, एक मिनट, ये टर्म हमने जो रोबेस्पियर वाला बताया, what do you mean by the reason the reign of terror है ना, रीजन ऑफ टेरर। इसके बाद में what do you understand by the directory rule in France है ना। तो ये तीन चार चीज़ें इस सब इस सब सेक्शन में तुम्हारा दिए हुए हैं। तो अगला जो फेज़ हम लोग का होगा आ, महिलाओं को लेकर के कि क्या महिलाएँ भी क्रांतिकारी थी या उन्होंने क्रांति में भाग लिया था। तो जैकोबिन क्लब में ही इसकी पटकथा लिखी जा चुकी थी और सबसे बड़ी चीज़ थी कि नेपोलियन बोनापार्ट का जो आइडियोलॉजी था उसमें फ्रीडम की जो बातें की गई थी, कानून के समक्ष समानता की जो बातें की गई थी, है ना, और जो विश्व बंधुत्व की बातें की गई थी, तो उसमें हम जेंडर को अवॉइड करके नहीं चल सकते थे, ठीक है। तो महिलाओं का पूरा एक समर्पित हमारा सेक्शन है, सेक्शन फोर, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो क्लिप में पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो में एक कंप्लीट ब्रीफिंग हमारा यही है। इसके बाद अगर आपको कहीं कोई दिक्कत दिखाई देती है तो मैं ऑनलाइन हूँ, आप हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है ना बाबू। चलो इस वीडियो में इतना ही, ओके।